हरियाणा के फरीदाबाद में पुलिस के साइबर सेल ने खुद को कार कंपनियों का कर्मचारी बताकर कार की वारंटी एक्सटेंड करने के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है। डीसीपी मुख्यालय डॉक्टर अर्पित जैन ने बताया कि आरोपी अपने आप को कार कंपनी का कर्मचारी बताकर लोगों को कॉल करते थे, फिर उनकी गाड़ी की वारंटी एक्सटेंड कराने के नाम पर कम रकम का चेक मैजिक पेन से भरवाते थे। इसके बाद ग्राहक के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर की कॉल अपने नंबर पर डाइवर्ट करते थे और आरोपी उस चेक में रकम बदलकर बैंक में जमा करवा देते थे। जब बैंक कर्मचारी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन कॉल करता था तो उसे आरोपियों ही वेरीफाई करते थे, क्योंकि चेक के असल मालिक की कॉल आरोपी अपने नंबर पर डाइवर्ट करवा लेते थे। डीसीपी के मुताबिक आरोपियों ने सेक्टर 15 निवासी अशोक खन्ना को इसी तरह से झांसा देकर उनसे 1100 रुपए का चेक मैजिक पेन से भरवाया और फिर उनके बैंक खाते से से करीब एक लाख नब्बे हजार रुपए धोखाधड़ी से निकाल लिए। जब इस बात की भनक अशोक को लगी तो उन्होंने इसकी शिकायत साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई। पुलिस ने इस संबंध में 16 जनवरी को आईपीसी की धारा 406, 419, 420, 467, 468, 471, 120 बी और 34 के तहत मुकदमा दर्ज किया और मामले की छानबीन शुरू की। इस मामले में पुलिस आयुक्त OP Singh ने भी संज्ञान लिया और आरोपियों को जल्द पकड़ने के आदेश जारी किए। इस केस को सुलझाने के लिए साइबर थाना प्रभारी Basant Kumar की अगुवाई में SI Narendra, SI Rajesh, HC Dinesh और अन्य पुलिसकर्मियों सहित एक टीम का गठन किया गया था। इस टीम ने तकनीक और सर्विलांस की मदद से चार आरोपियों को दिल्ली के हर्ष विहार इलाके से गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए आरोपियों की पहचान पवन उर्फ गौरव, राहुल, बलबीर और अमित उर्फ मोना के तौर पर हुई है। डीसीपी अर्पित जैन ने बताया कि आरोपियों ने इसी तरीके से एनसीआर में कई लोगों से धोखाधड़ी करके एक करोड़ रुपए ठग लिए। आरोपी जस्टडायल जैसी सेवा से लोगों के नंबर हासिल करते थे। आरोपी पवन और बलवीर लोगों को फंसाने का काम करते थे, जबकि राहुल और अमित चेक को कैश कराने का काम करते थे। आरोपी पवन और बलबीर दोनों दोस्त हैं। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से नकद एक लाख रुपए नकद, mobile phone, voter ID card, magic pen और एक बैग बरामद किया है। पुलिस रिमांड के दौरान आरोपियों ने दो अन्य वारदातों का खुलासा भी किया है। आरोपियों के खिलाफ पिछले साल 29 अक्टूबर को थाना सेक्टर 31 में मुकदमा दर्ज किया गया था। इसके बाद 31 दिसंबर को एक अन्य मामला थाना सराय ख फरीदाबाद में दर्ज किया गया। पुलिस ने सोमवार को आरोपियों को अदालत में पेश किया, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया है। दिल्ली पुलिस और गुरुग्राम पुलिस को भी आरोपियों की गिरफ्तारी के संबंध में सूचना दे दी गई है। इसके अलावा भी आरोपियों ने करीब 40 से ज्यादा वारदातों को अंजाम देना कबूल किया है।